हेलो एवरीवन, देखेंगे आज पांचवा जो पेपर है हिंदी का जो पेपर था वो किस प्रकार से पूछा गया, क्या-क्या चीजें थी उसके अंतर्गत, वो सभी चीजों को आज के पेपर में डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या पांचवा जो हिंदी का पेपर था मेंस का उसमें देखेंगे। चलिए सबसे पहले यहाँ पर बात की जा रही है 200 नंबर का था मामला, 25 लघुत्तरीय प्रश्न थे, प्रत्येक प्रश्न 3 अंकों का है, 75 की बात हो गई, 25 3 75। अव्ययीभाव समास बचपन से समास जब हम पढ़ते हैं तो उससे जुड़े हुए प्रश्न है। अव्ययीभाव समास किसे कहते हैं, संधि किसे कहते हैं, उसमें स्वर संधि के भेद कौन से हैं वो लिखना था आपको कि व्हाट इज संधि, है ना। संधि की अगर यहाँ पर बात हो रही है तो उसमें भी स्वर संधि की बात हो रही है, व्यंजन संधि, ये सब जो है संधियां होती हैं। मानक भाषा से आपका क्या अभिप्राय है, संधि और समास में मेजर अंतर क्या दिखाई देता है, पल्लवन को परिभाषित कीजिए, पल्लवन अक्सर पल्लवन से भी आगे भी एक दो क्वेश्चन और मिलेंगे आपको, ठीक है। फिर उत्कृष्ट संक्षेपण के गुण बताइए, श्लेष अलंकार जो है उसको स्पष्ट करने की बात की गई है, उपमा अलंकार जो बेसिक साधारण तौर पर चीजें होती हैं उनसे जुड़े हुए ही प्रश्न हमें दिखाई दे रहे हैं। फिर है व्यंजन संधि, तो संधि जो है संधि में कौन-कौन से प्रकार होते हैं, व्यंजन संधि, गुण संधि, है ना, ये अन्य जो भी प्रमुख संधियां होती है उनसे जुड़ी हुई यहाँ पर संधियों की यहाँ पर चर्चा की गई। वृद्धि संधि, मुदित महीपति मंदिर आए, उस पंक्ति में अलंकार कौन सा है, संधि, समास, अलंकार, इनसे जुड़े हुए प्रश्न यहाँ पर है। मुदित ये हो गया अदगल गगरी छलकत जाए, तो आपने आधा जो ज्ञान होता है बचपन से इस कहावत को सुना, इसका आशय पूछा है। पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं, तद्भव किसे कहते हैं, वाक्य में पूर्ण विराम का प्रयोग कब किया जाता है, सामासिक शब्द का अर्थ लिखिए, निम्नलिखित की संधि कीजिए, प्र प्लस उत्साह, ठीक है, और अन्य प्लस उक्ति, तो इन दोनों की संधि बनाना है। विसर्ग संधि किसे कहते हैं, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखना है, ठीक है, जो पहले कभी नहीं हुआ हो, और दूसरा जिसका शत्रु जन्मा तक ना हो। ऐसे कुछ टर्म्स है, इनका वन वर्ड क्या होगा। संक्षेपण किसे कहते हैं, संक्षेपण, पल्लवन, इनसे तो क्वेश्चन आना ही आना था। फिर योजक चिन्ह का प्रयोग कब होता है, तत्सम किसको कहते हैं, इसके दो एग्जाम्पल के साथ बताना है, असुर के दो पर्यायवाची बताना था। फिर ये दो प्रश्न है, उपमा अलंकार के अंगों के नाम पूछे हैं आपसे, और आपसे पूछा है बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डूबो रही, तारा घट उषा नागरी। तो ये जो पंक्ति है इसमें अलंकार पूछा, तो अलंकार के अच्छे सारे, सारे क्वेश्चन है, समास के क्वेश्चन है, संधि के क्वेश्चन है, तीन चार ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनसे कि ये 75 नंबर के क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिखाई दे देंगे। अब आगे बढ़ते हैं हम, जिसमें कि ये आपके 5 नंबर के अनुप्रास और यमक अलंकार में अंतर बताइए। दूसरा है कल कानून कुंडल मोर पंखा उर्पे बनमाल विराजती है, इसमें कौन सा अलंकार है। देखो अलंकार अलंकार के क्वेश्चन है पूरे यहाँ पर। माया, महाठगनी हम जानी, ये पूरा तीन बेर खाती थी और ये पूरा जो है ये अलंकार से संबंधित। फिर दूसरे की अगर मैं बात करूं तो अलंकार यहाँ पर भी पांच नंबर पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा अर्थ अलंकार, जिसमें रूपक की परिभाषा दीजिए, ये पूरे पॉइंट्स उससे जुड़े हुए मिला करके पूछे गए। फिर वाक्यों का हिंदी से अंग्रेजी यहाँ पर जो है अनुवाद की बात की गई है, हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन करना है, जो कि आपको यहाँ पर 20 नंबर में पूछा था, जिसमें अंडमान निकोबार द्वीप समूह भारत का राज्य क्षेत्र है, ये पूछा है। फिर इसके बाद मामला अभी भी समीक्षाधीन है, ये पूरे इसके पॉइंट्स दिए। फिर अगला जो है जिसमें कि तीन क्वेश्चन पांच नंबर के हिसाब से आपको अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद कीजिए, प्रत्येक प्रश्न तीन अंकों का है, इसकी यहाँ पर चर्चा की जा रही है, जिसके अंतर्गत ये पूरे पॉइंट दिए गए हैं और इनका अंग्रेजी में दिया, इनका अनुवाद क्या करना है, हिंदी में करना है, हिंदी लैंग्वेज। फिर आपके इस प्रश्न में हिंदी व्याकरण से संबंधित संधि, समास, विराम चिन्ह आदि दिए गए टू इंटू टेन, तो ये जो है आपके दस दो दो नंबर से बीस, जिसमें उच्छिष्ट शब्द की बात है, महेश्वर, धनुष, सम समाधिक पद, खंड, विपरीत चिन्ह, ये सब पूरे जो विषय हैं इनको ये पूरा पीडीएफ आपको WhatsApp ग्रुप पर, हमारे WhatsApp ग्रुप पर और Telegram ग्रुप पर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया, वहां से आप कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए फिर यहाँ पर आपके जो है ये क्वेश्चन है जिसमें वसीयतनामा का अंग्रेजी में शाब्दिक अर्थ बताना था, एक्टिंग का हिंदी में परिभाषिका, ऐसे करके कुछ जो पॉइंट्स हैं ऐसे करके दस, जिसमें गणेश का विलोम, किसी का शाब्दिक, किसी का विलोम, किसी का समानार्थी, ये इस तरीके से ये पर्यायवाची जिसको कहते हैं, ये सब चीजें दी गई है। फिर यहाँ पर एक गद्यांश के आधार पर आपसे प्रश्न पूछे गए थे कि इनमें निम्नलिखित में से किसी एक गद्यांश के आधार पर नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर अभ्यर्थी जिस गद्यांश का उत्तर लिख रहे हैं उसके स्पष्ट शीर्षक या क्रमांक का उल्लेख करना था। अब जिनमें साहित्य उन्नति के साधनों के पुस्तकालयों का स्थान अत्यंत महत्वपूर्ण है, इनके द्वारा साहित्य के जीवन की रक्षा, पुष्टि और अभिवृद्धि हो रही है। तो साहित्य और पुस्तकालय इनसे जुड़ा हुआ एक पूरा आर्टिकल दिया जा रहा है, ये आप पूरा आर्टिकल पढ़े और उससे जुड़े हुए यहाँ पर प्रश्न है कि गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है, फिर उसके बाद में पुस्तकालयों के कारण भारत को गौरव क्यों मिला आदि आदि, जो जनरली हम प्रैक्टिस करते आए हैं बचपन से। फिर इसके अलावा संस्कृति और सभ्यता से जुड़ा हुआ अथवा मैं पोर्शन पूछा था जिसको आप सॉल्व कर सकते हैं। आगे यहाँ पर देखें तो रेखांकित की गई पल्लवन, यहाँ पर पल्लवन पूछा है आपसे। फिर मुद्रा है, देश का साहित्य नहीं है, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई, तो परोपकार या दूसरे के जो हम कह सकते हैं उससे। फिर किसी एक गद्यांश का एक तिहाई शब्दों में संक्षेपण लिखिए। संक्षेपण और पल्लवन के आखिरी दो क्वेश्चन, ये गद्यांश दिया, इसको संक्षेपण करना, ठीक है, ये पूछा। अथवा में भी इसका दिया हुआ है जिसमें मनुष्य उत्सव प्रिय होते हैं आदि, ये सब क्वेश्चन आपको दिए गए हैं। तो ये था आपका हिंदी का पेपर, जिसको देख करके लग रहा है कि बहुत अधिक कठिन नहीं है, बैलेंस है, थोड़ा बहुत स्टडी जिसने किया, ट्रांसलेशन वाले कुछ क्वेश्चन है जहाँ थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, बाकी वही अलंकार, संधि, समास, पल्लवन, संक्षेपण, ऐसे जो बेसिक टर्म्स है उनसे क्वेश्चन है, तो नियमित जिनने अध्ययन किया होगा उनको बाकायदा ये बनना चाहिए। कुछ इंग्लिश के जो ट्रांसलेशन है उनमें कुछ हद तक विद्यार्थियों को दिक्कत हो सकती है, लेकिन आई होप कि आप लोगों ने अच्छा प्रदर्शन इस परीक्षा में किया होगा। अब लगभग जो कल का पेपर है निबंध का, नाम मात्र का है, थोड़ा बहुत आप उसको देखें, रिवीजन करें और निश्चित ही मेंस जो है 1400 नंबर का पूरा फिनिश होता दिखाई देगा। 1300 की कहानी तो लगभग खत्म हो गई है, अगले 100 नंबर भी आपके अच्छे जाएं और ईश्वर करे कि आप लोग 800, 850, 900 प्लस नंबर मेंस में खींचे, ऐसी बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। जो लोग नहीं दे रहे हैं उनको ये पेपर आप लोग देखें कि ऐसे तरीके से मेंस में पेपर आते हैं, आगे आपको काम आएगा जो पीएससी की तैयारी कर रहे हैं। ये पेपर हमने Telegram चैनल, हमारे WhatsApp ग्रुप दोनों पे अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। All the very best. Video like करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू, शुभ दिन।